हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम पुरानी लेस या फिर पुराने रिबन होते हैं उनको रीयूज़ कर कर बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइंस बनाएँगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स, हमें जितनी लंबी चौड़ी जैसे हमें डोरमैट्स का या फिर चटाई का जो भी डिज़ाइंस बनाना है तो इसके हिसाब से हम पहले प्लास्टिक के थैले को लेंगे। तो हम यहाँ पे बना रहे हैं, देखो इस तरीके से हम इसकी लंबाई चौड़ाई लेंगे और इतने ही लंबाई चौड़ाई के हम रिबन या फिर हमारे पास लेस है वो कट करेंगे। जितना हमें लंबा चौड़ा बनाना है उसके हिसाब से हमें इसकी लेंथ लेनी है। तो दोस्तों इस तरीके से हमें सब पीसेस को पहले कट करेंगे, फिर हमें एक एक करके प्लास्टिक के थैले के ऊपर या फिर हमारे पास में कपड़ा है तो कपड़े के ऊपर हम ऐसे सिलाई से इसको अटैच करेंगे। इस तरीके से हम इसको अटैच करते जाएँगे, बिल्कुल ही पास पास में रखते हुए। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको लास्ट तक कटिंग एंड स्टिचिंग अच्छे से आपको सिखाऊँगी किस तरीके से हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास में भी ऐसे पुराने लेस या फिर पुराने रिबन तो पड़े हैं तो आप उसको ऐसे बेकार में ना फेंकें। फ्रेंड्स, उसको फेंकने से पहले आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर देख लें ताकि आपके अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हम इसको पुरानी लेस या फिर पुराने रिबन को यूज़ कर कर बहुत ही प्यारा सा आइटम एक बना सकते हैं। तो ऐसे मैंने एक साइड से सबको सील लिया है। अब हमें क्या करना है, देखो दूसरी साइड भी हम इसके ऊपर खींच के सिलाई लगा लेंगे। पास पास में रखते जाएँगे हर एक पिन को, सॉरी हर एक पट्टी है जो लेस की है या फिर रिबन की है उस पट्टी को दूसरी साइड भी हम ऐसे ही सिलाई कर कर इसको अटैच करेंगे ताकि ये इधर उधर ना हिले। फिर हम इसके ऊपर बहुत ही शानदार सा एक डोरमैट्स का डिज़ाइन है वो बनाकर तैयार करेंगे। या फिर फ्रेंड्स हम इसको जैसे हम सोफ़ा कवर या फिर मेज पोस वो भी हम इसको काम में ले सकते हैं। तो दोस्तों इसको हम एक जगह से दूसरी जगह भी उठाकर रख सकते हैं, जैसे अपने रूम डोर के आगे या फिर अपने पूजा पाठ के आगे या फिर किचन के अंदर। इस तरीके से हम इसको कई कामों में ले सकते हैं। या फिर हम इसको मेज पोस्ट भी बोल सकते हैं। हम इसको मेज के अपने जो डाइनिंग टेबल होती है उसके ऊपर भी हम इसको रख सकते हैं, तो जिससे हमारी जो डाइनिंग टेबल होती है उससे हमारा जो कांच है वो ख़राब नहीं होता है, तो वो भी हम इसके ऊपर भी यूज में ले सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने दोनों साइड से ऐसे इसको सिलाई कर कर कवर कर लिया है। अब हम इसके अंदर बहुत ही सुंदर सा दूसरा डिज़ाइंस लेंगे, दूसरा कलर लेंगे सॉरी। अब दूसरे कलर को इस तरीके से पास पास में पट्टी को हम रखते जाएंगे और इसको हम सीलते जाएंगे। देखो इस तरीके से बिल्कुल ही पास में हमें रखना है और ऐसे इसको सिलाई से कवर करना है। तो दोस्तों आपके पास में भी है तो आप भी इसे ज़रूर बना के देखिएगा, क्योंकि ये बनाने में बहुत ही आसान है। जितना ये देखने में खूबसूरत लग रहा है, उतना ही हमारा ये बनाने में आसान होगा। कुछ ही मिनटों में हम बहुत ही सुंदर और प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइन है वो बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे वीडियो में दिखाया है, उसी अनुसार अपना डोरमैट्स या मेज पोस्ट जो भी आप डिज़ाइंस बनाना चाहते हो तो वो ईज़िली आप इस तरीके से बना सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपको ज़्यादा लेंथ के अंदर मेज़ पोस्ट का डिज़ाइंस बनाना है तो आप फिर प्लास्टिक का थैला या फिर कपड़ा जो भी आप ले रहे हो तो उसकी लेंथ पूरी लें और उसकी लेंथ के अनुसार ही हमें जो ये रिबन या फिर हमारे पास में लेस होती है, उसकी हमें जो लेंथ की लंबाई है वो भी हमें उसके अकॉर्डिंग ही लेनी पड़ेगी। फिर हमें क्या करना है, देखो, एक पट्टी को उठाएँगे, एक को नीचे रखेंगे, एक को उठाएँगे, एक को नीचे रखेंगे। इस तरीके से हम इसको इसके अंदर डालेंगे। फिर हमें दूसरी पट्टी को क्या करना है, कैसे लेना है, देखो, जो हमने पहले पट्टी नीचे रखी थी वो ऊपर लेके आएँगे और जो ऊपर रखी थी वो हम नीचे लेके आएँगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इसके अंदर ये छोटे छोटे जो बॉक्स के डिज़ाइंस हैं वो बनेंगे। देखो कितना सुंदर लग रहा है। तो इसके अंदर आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी डिज़ाइंस बनाना सिखाऊँगी, जैसे एक लेयर सी बनकर तैयार होगी वो भी मैं आपको सिखाऊँगी। तो दोस्तों ऐसे ही आप जुड़े रहें आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। आपको हर रोज़ नए नए डिज़ाइंस के हर तरह के डिज़ाइंस देखने को मिलेंगे। डोरमैट डिज़ाइन, बैग डिज़ाइन, बाजू डिज़ाइन, मेहंदी डिज़ाइन, सभी तरह के डिज़ाइंस हैं जो आपको आपके अपने Home Art चैनल में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आप सभी फ्रेंड्स लोग बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, उसके लिए आप सभी फ्रेंड्स लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप सभी फ्रेंड्स लोगों ने मुझे बहुत साथ दिया है। आपने इतना साथ दिया है तभी तो मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। तो इसी तरीके से दोस्तों आप जुड़े रहें और ऐसे ही हमारा साथ देते रहें। तो आपके लिए अगर आप ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो हमें भी हौसला रहेगा और हमें भी आगे आगे और नए नए डिज़ाइंस लेके आने की उम्मीद भी रहेगी। पूरी कोशिश भी करते रहेंगे कि हम हर तरीके के नए नए हर रिलेटिव जैसे बैग के अंदर, डोरमैट के अंदर, बाजू के अंदर, हर तरह के हर के चीज़ के अंदर हम नए नए डिज़ाइंस लेकर आते रहें। तो इस तरीके से देखो फ्रेंड्स इसका कितना ही सुंदर डिज़ाइंस लग रहा है। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपकी राय कमेंट में ज़रूर लिखें। और दोस्तों हमें ये भी बताएँ कि आगे आपको किसके अंदर डिज़ाइंस देखना बेटर लगता है या फिर किस तरीके का डोरमैट्स देखना है, तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपके लिए वो भी बनाने की कोशिश करूँगी, ज़रूर आपको बनाकर दिखाऊँगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने पूरी को कवर कर लिया है। अब मैं ती, दो साइड, सॉरी, तीन साइड तो मैंने इसको सिलाई से कवर कर लिया था। अब एक साइड से भी मैं इसको ऐसे ही सिलाई करके कवर करूँगी। जो हमने एक साइड से इस तरीके से इसको पट्टी को रखा है, इनको भी हम ऐसे ही सिलाई कर कर तैयार करेंगे। सिलाई करने के बाद में, तैयार करने के बाद में ही हमारा ये प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से पहले हम इसको सिलाई सिलना शुरू कर देते हैं। ऐसे एक सिलाई से इसको कवर करेंगे। ध्यान से हमें फ्रेंड्स इन पट्टियों को सीलना है, बिल्कुल ही ध्यान से हम सीलेंगे ताकि कोई भी पट्टी है वो हमारी रह ना जाए। तो दोस्तों इस तरीके से सिलते सिलते मैंने पूरे डोरमैट्स को सिल कर तैयार कर लिया है। देखो हमारा पूरा डोरमैट्स बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों जितना देखने में खूबसूरत लग रहा है उतना ही ये बनाने में आसान है। बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसी तरीके से नए नए और प्यारे प्यारे वीडियो के साथ।